अस्सलाम वालेकुम, welcome to Anmol's kitchen. आज हमारे किचन में बन रहा है मटन और करेला तोरी की सब्ज़ी। तो ये कैसे बनती है और इसके खाने के क्या क्या फ़ायदे हैं मैं सब आपको बताऊंगी। तो चलें शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो जो चीज़ें इसमें जाएंगी वो आप नोट कर लें। वन के जी मैंने लिया है बोनलेस मटन, जिसे मैंने सिरका और नमक लगाकर धो लिया है। आधा किलो ली है मैंने करेला तोरी, जिसको मैंने छील लिया है और मोटी कटिंग करके धोकर रख लिया है। दो जाएंगे दरमियाने साइज़ के टमाटर, जिन्हें मैंने छील कर छोटा छोटा काट लिया है। और इसमें जाएंगी हरी मिर्चें चार, जिन्हें मैंने मोटा मोटा काट लिया है, और थोड़ा सा अदरक जो मैंने स्लाइस कट कर लिया है। प्याज इसमें ज़्यादा डलता है। प्याज मैंने ली है बड़ी साइज़ की चार, उन्हें रफली सा काट लिया है। और जो मसाले जाएंगे, डेढ़ टेबल स्पून इसमें जाएगा नमक, एक टेबल स्पून इसमें जाएगी लाल मिर्ची का पाउडर, एक टीस्पून जाएगी हल्दी, एक टीस्पून जाएगा ज़ीरा पाउडर, थोड़ी सी कलौंजी, थोड़ा सा मेथी दाना और एक टेबल स्पून इसमें जाएगा अदरक लहसुन का पेस्ट। अब लेंगे एक कुकर, कुकर में डाल देंगे ऑयल, तकरीबन एक कप के जितना ऑयल डाल देंगे और ऑयल को कर लेंगे गरम। ऑयल जब गर्म हो जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे कलौंजी और मेथी दाना। इसको हम करेंगे फ्राई। इससे खाने में बहुत ही अच्छी खुशबू आती है, लाजवाब सा टेस्ट आता है। मेथी दाना हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, इसे खानों में इस्तेमाल करें तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और हमारी सेहत के लिए भी ये बहुत अच्छा है। बिल्कुल लो फ्लेम पर मैं इसे फ्राई कर रही हूँ ताकि इसका अर्क जो है वो अच्छी तरह से ऑयल में आ जाए। अब इसमें मैंने शामिल कर दिया है अदरक लहसुन का पेस्ट और उसे भी अच्छी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट हमारा फ्राई हो गया है। अब इसमें मैंने शामिल कर दिया है मटन। मटन को हम तीन से चार मिनट के लिए भून लेंगे। अच्छा सा इसको भूनें ताकि इसकी स्मेल ख़त्म हो और इसका कलर चेंज हो जाए। जब तक हमारा मटन फ्राई हो रहा है तो हम बात करते हैं करेला तोरी के बेनिफिट्स के बारे में। तोरी पेट का दर्द दूर करती है। आमतौर पर पेट का दर्द जो है वो बदहज़मी की वजह से होता है। तोरी जो है वो हाज़मे को दुरुस्त रखती है और पेट का दर्द इससे ख़त्म हो जाता है। तोरी खाने से चेहरे की जर्दी ख़त्म हो जाती है। मटन हमारा जो है वो अच्छी तरह से हो गया है फ्राई। अब इसमें डाल देंगे टमाटर। टमाटर, हरी मिर्चें, अदरक जो मैंने काट के रखी थी वो इसमें शामिल कर देंगे और इसे अच्छी तरह से हम भूनेंगे। इसे कर लिया है मिक्स। अब इसमें डाल देंगे सारे मसाले और उन्हें भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तोरी खाने से खून साफ़ होता है और खून की कमी को भी ये दूर करती है और जिगर को मजबूत बनाती है। आँखों के लिए बहुत मुफीद है। इसमें बीटा कैरोटीन पाया जाता है जो हमारी आँखों की रोशनी को बढ़ाने में मदद करता है।
मटन को भूनते हुए हमें तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब इसमें शामिल कर दूंगी प्याज और प्याज़ों को भी एक दो मिनट के लिए हम भून लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब, साथ में लगे बेल के आइकन को दबाएं ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले फ्री में देखने को मिले। और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दिया करें। सारी चीज़ें हमने भून ली हैं। अब इसमें मैंने शामिल कर दिया है एक लीटर पानी और इसे अच्छी तरह से कर लिया है मिक्स और इसे बंद कर देंगे हम पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट हो गए हैं, अब इसे चेक कर लेते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो है सालन उसमें थोड़ा सा भी पानी है तो इसे अभी हम भून लेंगे। भुनाई में ये सारा मसाला जो है वो मिक्स हो जाएगा। मटन हमने चेक किया है, वो अच्छी तरह से टेंडर हो गया है। अब इसमें शामिल कर देंगे तोरी और उसे भी अच्छी तरह से हम भून लेंगे। करेला तोरी का छिलका जो है वो बहुत हार्ड होता है, उसे अच्छी तरह से हम साफ़ करेंगे। अंदर से जो तोरी होती है वो बहुत सॉफ्ट होती है और बहुत जल्द पक जाती है। अब मैंने कुकर वैसे ही ऊपर ढक्कन रख के बंद कर दिया था। तोरी हमारी माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी सी पक गई है। अब इसे थोड़ा सा फ्लेम हाई कर कर हम भून लेंगे ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी ख़त्म हो जाए और ये सालन अच्छा सा मज़ेदार सा तैयार हो जाए। माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारा बहुत मज़ेदार सालन तैयार हो गया है। अब इसे करेंगे डिश आउट। मटन और करेला तोरी का सालन तैयार है। हमारी तरफ इसे कहते हैं करेला तोरी, आपकी तरफ इसे क्या कहते हैं कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे अपनी कीमती राय का इजहार करें और मेरे चैनल को करें subscribe, thumbs up and share. अल्लाह हाफिज़ जी, बाय बाय।